Vande Bharat express को लोगों का बहुत ज़्यादा प्यार मिल रहा है। ऑलमोस्ट हर एक हफ्ते देश के किसी न किसी लोकेशन पर एक नई Vande Bharat Express train हमें अपना ऑपरेशन शुरू करते हुए नजर आ रही है। इसके साथ साथ indian railways बहुत तेजी से काम कर रही है अपने 100% इलेक्ट्रिफिकेशन से रिलेटेड, जहां पर कई राज्य और कई रेलवे जोन्स ऐसे हैं जहां पर ऑलरेडी 100% इलेक्ट्रिफिकेशन कर दिया गया है। इसके अलावा Vande Bharat Express के अलग अलग वर्जन, जिसके अंदर स्लीपर वर्जन भी है, उनके ऑर्डर्स दे दिए गए हैं, मैन्युफैक्चरिंग भी शुरू हो जाएगी। और ऐसे में सवाल उठता है, क्या आगे जाकर देश में जितनी पैसेंजर train चलती है, क्या वो ईएमयू train सेट्स या जिस तरीके से Vande Bharat Express वाली train है उनमें रिप्लेस हो सकती है या फिर नहीं? और इसी सवाल का जवाब आज हम जानेंगे। Vande Bharat Express train एक train सेट है, या स्पेसिफिकली कहे तो एक ईएमयू या electrical multiple unit train set है। जबकि जो नॉर्मल हमारे देश के अंदर राजधानी, शताब्दी या ऑलमोस्ट हर एक दूसरी पैसेंजर train चलती है, वो एक नॉर्मल लोकोमोटिव के द्वारा हॉल की जाने वाली train होती है। और सिर्फ जो लोकल train होती है या शॉर्ट डिस्टेंस पैसेंजर train होती है वही हमें ईएमयू या डीएमयू तरीके की देखने के लिए मिलती है। तो Vande Bharat Express पूरे के पूरे रेलवे के train को रिप्लेस कर सकती है या नहीं, इसको समझने के पहले ये समझना जरूरी है कि इन दो टाइप के train में फर्क होता क्या है, जिसकी वजह से हम दोनों के अपने अपने इंपॉर्टेंस को समझ पाए। सबसे पहले बात कर लेते हैं Vande Bharat express type trains या ईएमयू trains की, जो ऑब्वियसली बिजली से पावर्ड होती है। यहाँ पर इंडिविजुअल कोच, जो हर एक कोच होता है वो इलेक्ट्रिक मोटर्स के द्वारा पावर किया जाता है और इसके लिए इनको कोई लोकोमोटिव की जरूरत नहीं पड़ती खींचने के लिए। सिर्फ कुछ इलेक्ट्रिकल सिस्टम्स होते हैं आगे और पीछे जो पूरे के पूरी train में जो मोटर्स अलग अलग कोचेस पे लगी है उनको कंट्रोल करते हैं और एक डिस्ट्रीब्यूटेड पावर ओवरऑल पूरे के पूरी train के अंदर जाता है। जबकि जो नॉर्मल train होती है वो अलग अलग फ्यूल टाइप्स के साथ में खींची जा सकती है एक लोकोमोटिव के जरिए। यहाँ पर जो कोचेस होते हैं उनके अंदर अपने आप को चलाने की कोई भी तरीके के सिस्टम नहीं होते, यानी यहाँ पर अपनी मोटर्स नहीं होती किसी कोच के अंदर, इनको कोई diesel engine, steam engine, electrical engine ये चीजें खींचती है। और ये लोकोमोटिव्स train के फ्रंट में हो सकता है, किसी घाट सेक्शन पर फ्रंट बैक दोनों में हो सकता है और पुश पुल कॉन्फ़िगरेशन में कंटिन्यूसली घाट के बाहर भी दो लोकोमोटिव्स का यहाँ पर इस्तेमाल किया जा सकता है। और इसीलिए ईएमयू trains और जो नॉर्मल trains होती है उनके अंदर डिफरेंसेस नजर आते हैं। सबसे पहले जो ईएमयू trains होती है उनके अंदर हर एक कोच जो पावर्ड होता है उसके वजह से ये एक्सेलरेट और डी एक्सेलरेट बहुत तेजी से कर सकती है कंपेयर टू हमारी नॉर्मल trains, जिसकी वजह से ऐसी लोकेशंस पे इन trains को चलाना ज़्यादा बेनिफिशियल होता है जहाँ पे स्टॉप्स ज़्यादा हो और ज़्यादा फ्रीक्वेंटली हो। जबकि लोकोमोटिव्स क्योंकि अकेले पूरे के पूरे train को पावर अप करते हुए आगे बढ़ रहे हैं तो यहाँ पर ज़्यादा समय लगता है एक्सेलरेट करने के लिए, जिसकी वजह से इन trains को कम डिस्टेंसेस पे रोक रोक कर चलाना ज़रा डिफिकल्ट होता है। दूसरा डिफरेंस है एफिशिएंसी का। ईएमयू trains क्योंकि पूरी तरीके से बिजली पे चल रही है तो ये नॉर्मल train से ज़्यादा एफिशिएंट होती है, इस वजह से कार्बन एमिशंस भी कम होते हैं और इसके ऑपरेटिंग कॉस्ट भी कम होते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो कोच है उसका वेयर एंड टेयर कंपैरेटिवली कम होता है और लोकोमोटिव के द्वारा इतना ज़्यादा जो मेहनत होती है वो यहाँ पर होते हुए नजर नहीं आती। इसके अलावा ईएमयू train की जनरली कैपेसिटी पैसेंजर्स के हिसाब से थोड़ी ज़्यादा होती है पर कोच के हिसाब से, क्योंकि मल्टीपल कार्स को परमानेंटली साथ में जोड़ा गया है। और लास्ट बात करें तो ईएमयू train जनरली शांत होती है, क्वाइट होती है नॉर्मल train के कंपैरिजन में, और कम वाइब्रेशंस भी प्रोड्यूस करती है, क्योंकि जनरली जो नॉर्मल train के अंदर कोच एक तरफ से खींचता है तो आपने ऑब्जर्व किया होगा कि मल्टीपल कोचेस जो है वो एक के बाद एक के बाद एक झटके से पुल होना शुरू होते हैं, जिसके बाद में वाइब्रेशंस प्रोड्यूस होती है, क्योंकि यहाँ पर इंडिविजुअल एक्सेलरेशन नहीं है, ऊपर से चीज़ें खींची जा रही है, तो जो वॉबलिंग एंड ऑसिलेशंस होते हैं कोच के अंदर वो ज़्यादा होते हैं। लेकिन ईएमयू के फायदे कहीं ना कहीं यहीं पर स्टॉप होने लगते हैं और Vande Bharat Express भी ये सारे फायदे ले आती है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि देश के अंदर जितने train चल रहे हैं उनको हम वंदे भारत में कन्वर्ट कर सकते हैं। चलिए जानते हैं कि दिक्कतें क्या है सारे train को ईएमयू में कन्वर्ट करने से रिलेटेड। सबसे पहली बात, ईएमयू train के अंदर जो कोचेस के बीच की कपलिंग होती है वो परमानेंट होती है और एक सिंगल यूनिट की तरह पूरी की पूरी train ऑपरेट करती है। यानी अगर 16 डिब्बे हैं तो 16 डिब्बे एक पूरे train के तौर पर ही टेक्निकली एक्ट करते हैं। इसका मतलब क्या है? मतलब यह है कि चाहे वो एयर कंडीशनिंग हो, बिजली के सिस्टम्स हो, पावर कंट्रोल करने के सिस्टम्स हो, ब्रेकिंग हो, ये चीज़ें बहुत ही ज़्यादा डिटेल्ड लेवल पर एक दूसरे से जुड़ी होती है। यानी अगर एक भी कोच को कम कर दिया जाए इस पूरे के पूरे सेट के अंदर से तो train एक्चुअल में पूरी बनती नहीं है और इसकी वजह से इसको कंट्रोल करना या इसको आप कह सकते हो अलग-अलग कॉन्फ़िगरेशन में क्विकली चलाना डिफिकल्ट होता है। इम्पॉसिबल नहीं है, लेकिन जनरली ये पूरी की पूरी train इकट्ठा ही चलती है, इसके अंदर कोचेस की फेरबदल जो है बार बार हो नहीं सकती और यही पहली दिक्कत ले आती है। हमारे देश के अंदर जो लॉन्ग डिस्टेंस train चलती है उनके अंदर कोच कॉन्फ़िगरेशन में बहुत वैरायटी है और कई train अपने पूरे रूट के अंदर अपना कोच कॉन्फ़िगरेशन चेंज भी करती है। कई बार होता है कि किसी रिमोट स्टेशन पर जो दो तीन कोचेस जानी है वो किसी एक्सप्रेस के साथ या सुपर फास्ट train के साथ में डायरेक्टली अटैच कर दिए जाते हैं, वो किसी जंक्शन तक, किसी इंपॉर्टेंट स्टेशन तक जाते हैं, फिर उनको डीकपल कर दिया जाता है और फिर वो आगे बढ़ते हैं। हमने घाट सेक्शन पर भी देखा होगा कि बैंकर्स जो है आगे पीछे लगा दिए जाते हैं train के, बाद में उनको अगले स्टेशन पर फिर से निकाल दिया जाता है। नॉर्मली जो ईएमयू train होती है उनके साथ में ये कर पाना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। यहाँ पे बस किसी इंजन को लगा दिया या किसी कोच को चेंज कर दिया, ऐसा होता नहीं है, इनको पूरा यूनिट की तरह पे चलाना पड़ता है। और क्योंकि नॉर्मल train ये फैसिलिटी प्रोवाइड करती है तो indian railways को नॉर्मल train की वजह से ज़्यादा बेहतर कनेक्टिविटी देश भर में रखने में मदद मिलती है। इनफैक्ट इसी वजह से कई बार हमें train के अंदर दो कोचेस दुरंतो के, दो कोचेस शताब्दी के, दो कोचेस ब्लू वाले, ऐसे अलग अलग देखने के लिए मिलते हैं। लेकिन ईएमयू train सेट्स के अंदर ये पॉसिबल नहीं है। दूसरी दिक्कत है infrastructure की। अब ईएमयू train सेट्स की बात करें तो ये बिजली पे चलती है। हम जानते हैं कि भारत जो है अपनी बिजली, अपने इलेक्ट्रिफिकेशन के मिशन के अंदर बहुत आगे तेजी से बढ़ रहा है। ऑलमोस्ट पूरे के पूरे ट्रैक्स हमारे जल्दी इलेक्ट्रीफाई हो जाएंगे। लेकिन ऐसा नहीं है कि सिर्फ और सिर्फ इलेक्ट्रिफिकेशन हो जाने की वजह से सब कुछ सही हो जाएगा। ईएमयू जितनी बिजली खाती है और जिस तरीके से वो पावर लेती है उसमें डिफरेंस होता है compare to an normal electric locomotive. इसके वजह से सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे इलेक्ट्रिफिकेशन की जरूरत नहीं है, लेकिन अलग अलग जगह पे चाहे वो पावर स्टेशन हो, सब स्टेशन हो, ओवरहेड पावर लाइंस की क्वालिटी हो, इन चीज़ों को भी चेंज करना पड़ेगा अगर सारे train को vande bharat बनाना है तो। और कुछ रीजन्स के अंदर स्पेशली जहाँ पर फ्रीक्वेंसी train की कम है, वहाँ पर ऐसे अपग्रेडेशन करना बिल्कुल भी एफिशिएंट नहीं है, स्पेशली बहुत ज़्यादा रिमोट वाले एरियाज में। हाँ, train जो है बीच बीच में चल सकती है, लेकिन सारे के सारे train को ऐसे चेंज कर देने की वजह से इंफ्रा को अपग्रेड करने की भी ज़रूरत पड़ेगी। इसके अलावा जो तीसरा इशू आता है वो है हमारे देश के अंदर चलने वाली दूसरे टाइप की train के बारे में। हमारे यहाँ पर फ्रेट train भी चलती है, हमारे यहाँ पर स्पेशलिस्ट train भी चलती है, हमारे यहाँ पे शहर और आसपास के गाँवों को कनेक्ट करने के लिए भी डिफरेंट टाइप्स ऑफ train चलती है। अगर इनको train सेट से रिप्लेस किया जाए, स्पेशली vande bharat वाले टाइप से, तो ये train के अंदर जो काम होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाए करने। जो मैंने पहले इशूज आपको बताया, कोचेस का चेंज होना, इंफ्रा का बेहतर बनाया जाना, ये चीज़ें जो है इंपॉर्टेंट है ऐसे रूट्स को रन करने के लिए जो यहाँ पर नहीं हो पाएगी, क्योंकि India में वैरायटी ऑफ train चलती है वैरायटी ऑफ रीजंस की वजह से, जो यहाँ पर पॉसिबल नहीं होगी। अगला इशू आता है कॉस्ट का। दोस्तों E M U train set generally बहुत महंगी होती है कंपेयर टू जो कोच कोच से बनी होती है उन वाली train से। ये इसलिए क्योंकि जनरली जो कोचेस होते हैं वो मास प्रोड्यूस करना ज़्यादा ईजी होता है। जैसे मैंने कहा इंडिविजुअली ये पावर्ड नहीं होते। अगर दो कोचेस को जोड़ा जाता है तो उनके अंदर बस एक नॉर्मल इलेक्ट्रिकल कनेक्शन और ब्रेकिंग कनेक्शन के लिए जो हाइड्रोलिक्स होते हैं और या एयर पाइप्स होते हैं उनको जोड़ा जाता है। इसके अलावा ज़्यादा कोई कनेक्शन करने की ज़रूरत नहीं है। train के कोचेस को एक दूसरे से बहुत ही ज़्यादा डिटेल्ड डेटा कम्युनिकेशन करने की ज़रूरत नहीं होती है। सिंपलर design इनका होता है, जिसकी वजह से E M U train sets के अंदर सेम कोचेस नंबर वाली train बहुत महंगी होती है कंपेयर टू उतने ही कोचेस को लगा लगा कर बनी गई कोई लोकोमोटिव वाली train. indian railway अगर सारे के सारे train को ऐसे रिप्लेस करने जाएगी vande bharat express से तो वो बहुत ही ज़्यादा महंगा हो जाएगा और साथ साथ जो पहली वाली दिक्कत है वो तो यहाँ पे अप्लाई होती ही है। और इन रीजंस की वजह से मे बी देश के अंदर जहाँ पर भी फीजिबल है, जहाँ पर भी पॉसिबल है, वहाँ पे हमें Vande Bharat Express जैसी train देखने के लिए ज़रूर मिलेगी। और ये होना ही है क्योंकि मोर देन 600 अभी इन ऑर्डर है, तो यहाँ पर वो train तो बहुत बड़ी संख्या में प्रेजेंस ले लेगी। लेकिन याद रखना है कि भारत के अंदर 12,000 से ज़्यादा सर्विसेज चलती है डेली, तो बाकी जो train है वो नॉर्मल या कोई फ्यूचर में आने वाले दूसरे तरीके के design के साथ में चलेगी। आपका इस विषय के बारे में क्या कहना है मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताना। साथ साथ अगर आपके पास कोई टॉपिक सजेशन हो तो वो भी आप कमेंट्स में मुझे बता सकते हो। वीडियो अच्छी लगी होगी तो इसे लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलेंगे अगले वीडियो में।